दोस्तों फाइनली मेरे सेकंड चैनल का google adsense pin आ चुका है और इस पिन को लाइव में आपके सामने वेरीफाई करके दिखाने वाला हूं कि google adsense pin को कैसे वेरीफाई किया जाता है। ये मुझे कुरियर के द्वारा मिला है, इसको आने में सात से आठ दिन टाइम लग चुका है। तो कैसे ये वेरीफाई किया जाता है सारा चीजें ए टू जेड बताने वाला हूं। और देखो अगर आप इस प्रकार के पिन के लिए अप्लाई कर चुके हो लेकिन आपको पिन नहीं रिसीव हो रहा है ना, पिन नहीं मिल रहा है, तो भी आपको बताऊंगा कि कैसे आपको पिन मिलेगा। मान के चलो आप बार बार अप्लाई कर रहे हो बट आपके एड्रेस पे इस प्रकार का google adsense pin नहीं आ रहा है, तो कैसे उसे मंगवा सकते हो या तो ऑनलाइन ईमेल के द्वारा कैसे वेरीफाई कर सकते हो, ये भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। तो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब दोस्तों सबसे पहले मैं एक बेसिक जानकारी दे देता हूं। जब आपके एडसेंस अकाउंट में टेन डॉलर से ज़्यादा का अमाउंट हो जाता है उसके बाद आप इस पिन के लिए अप्लाई कर सकते हो। और अभी के टाइम पर तो जीरो डॉलर पे ही बहुत सारे लोग का अप्लाई करने का ऑप्शन आ जाता है google adsense pin का। और जब तक ये पिन को आप वेरीफाई नहीं करोगे ना, मतलब तब तक आपका पैसा आएगा ही नहीं, ठीक है। तो ये देखो मुझे मिल चुका है। अब साइड साइड में यहाँ पे आता है कट करने का, तो मैंने इसको ऑलरेडी पहले कट कर लिया हूँ। यहाँ पे देखो इधर पीछे की तरफ यहाँ पे ब्लर करता हूँ सिक्योरिटी रीजन के लिए, यहाँ पे मेरा एड्रेस वगैरह लिखा हुआ है और यहाँ पे देखो google adsense pin का यहाँ पे एडसेंस का लोगो भी लगा हुआ है, ठीक है। अब इसके अंदर जो है ना एक छह डिजिट का आपको पिन मिल जाएगा, उसी पिन को एडसेंस में जाने के बाद वेरीफाई करना होता है। तो कैसे करना है चलो मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पे बताता हूँ, सब कुछ आपको लाइव दिखाने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो एक लाइक जरूर से कर देना, चैनल पर अगर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए बढ़ते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे। लेकिन दोस्तों मैं उससे पहले आपको दिखा देता हूँ कि google adsense pin कैसा होता है, इसको वेरीफाई कैसे करना होता है। तो यहाँ पे देखो जब इसको खोलोगे ना, ये दो पेज का मिलता है। जब इसको खोलोगे तो आपको दिखाता हूँ, ये देखो एक साइड पूरा ब्लैंक मिलेगा, इस तरफ कुछ भी नहीं मिलेगा, पूरा ब्लैंक मिलेगा, ठीक है। और मैं आपको दिखाता हूँ बगल में, ये देखो यहाँ पे, ठीक है, इधर पिन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखो ये जो पिन दिख रहा है इसको मैंने सिक्योरिटी रीजन के लिए ब्लर कर दिया हूँ, तो यही पिन को एडसेंस में वेरीफाई करना होता है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ सब कुछ लाइव प्रूफ के साथ। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आ चुका हूँ स्क्रीन पे। आप सेम प्रोसेस को अपने मोबाइल फोन या तो किसी में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ध्यान से बस देखना और हर एक स्टेप को समझना। अब मैं आपको बिल्कुल डिटेल से समझाता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने क्रोम ब्राउजर में आ जाना है। क्रोम में आने के बाद दोस्तों आपको वहाँ पे सर्च कर देना है गूगल एडसेंस करके लिख लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे चलो मैं टाइप कर देता हूँ गूगल एडसेंस, ठीक है। इस प्रकार से लिख के आपको कर देना है सर्च। जब सर्च करोगे तो आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा बहुत सारा वेबसाइट। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे जो वेबसाइट दिखेगा इसके ऊपर क्लिक कर लेना, या तो यहाँ नीचे भी मिल जाएगा sign in to continue to AdSense, ठीक है। तो मैं कर देता हूँ गूगल एडसेंस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक। जैसे इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखो इस तरह का इंटरफेस आ चुका है। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे साइन इन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके आपका जिस भी ईमेल आईडी पे गूगल एडसेंस है उस पर साइन इन कर लेना है। तो इसके ऊपर यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। अब क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखो मेरा ऑटोमेटिक लॉगिन हो चुका है, क्योंकि मैंने आईडी पासवर्ड यहाँ पे सेव कर रखा हूँ। तो दोस्तों अब देखो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ चुका है। अब मान के चलो अगर आप मोबाइल में ये काम कर रहे हो, मोबाइल से कर रहे हो, तो सबसे पहले मोबाइल में आपको एक काम करना है, आपको वहाँ पे आपके जो क्रोम ब्राउजर होता है ना वहाँ पे जाना है थ्री डॉट पे कोने में। उसके बाद आपको नीचे की तरफ मिल जाएगा डेस्कटॉप साइट, उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपका डेस्कटॉप साइट इनेबल हो जाएगा। फिर ये सेम प्रोसेस इसी प्रकार से मतलब दिखेगा, ठीक है, स्क्रीन।
अब यहाँ पे देखो आ रहा है योर पेमेंट, यहाँ लिखा हुआ मिल रहा है your payment are one hold because you need to verify your address. Address verify करने के लिए पिन डालना पड़ेगा, तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पे देखो आपको इसी में ऑप्शन मिल जाएगा एक्शन का, इसके ऊपर कर देना है क्लिक। जब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो फिर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे मैं सिक्योरिटी रीजन के लिए यहाँ पे अपना एड्रेस वगैरह ब्लर कर दिया हूँ, ताकि क्योंकि देखो अभी के टाइम पर अगर कुछ भी शो करोगे तो यूट्यूब तुरंत स्ट्राइक दे देगा, इसीलिए यहाँ पे मैं इसको ब्लर वगैरह कर दिया हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो पहला जो है आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, ये तो मेरा कंप्लीट है। यहाँ पे दिखा रहा है एड्रेस वेरिफिकेशन, ये दिखा रहा है नीडेड अटेंशन, ठीक है। तो यहाँ पे देखो नीचे मिल रहा है enter the pin we mailed to your payment address, ठीक है। यहाँ पे मिल रहा है छह डिजिट वेरिफिकेशन पिन, ठीक है। और यहाँ ये बोल रहा है कि you have three attempt remain, मतलब तीन बार से ज्यादा आपको गलत नहीं डालना है। बहुत सारे लोग क्या करेंगे, उल्टा पुल्टा खुद से कुछ भी डाल देंगे, बट ऐसा नहीं करना है। तीन बार चांस मिलता है तो गलत वलत नहीं डालना है। तो दोस्तों अब पिन आपको वही डालना है जो एडसेंस में आपको मिला है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये मेरा एडसेंस का है, ठीक है। तो मुझे इस पर पिन मिला है छः डिजिट का, तो मैं इसी वाला डालूंगा। तो यहाँ पे मैं आपको पहले ही दिखा दिया हूँ, ठीक है। तो मैं चलो छः डिजिट, छः डिजिट का जो पिन मिला है इसको यहाँ पे डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैं, और ये जो पिन मिलेगा ना वो एक ही बार वैलिड होता है, एक बार ही काम करेगा, उसके बाद किसी में काम नहीं करेगा, ठीक है। चलो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। डालने के बाद यहाँ पे मिल जाएगा सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ पे रिसेंड पिन कर सकते हो। अगर आपको पिन नहीं मिला है तो आप यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना, आपका पिन दोबारा रिसेंड आएगा, मतलब दोबारा आप एक तरीके से दोबारा अप्लाई कर दोगे फिर आपका पिन आ जाएगा, अगर नहीं आया है तो, ठीक है। बहुत सारे लोगों का नहीं आता है, कुछ टाइम हो जाता है, जैसे कि दस पंद्रह दिन हो गया पिन आया ही नहीं, तो उन लोग क्या करना है, यहाँ पे आना है, यहाँ पे आने के बाद कर देना रिसेंड पिन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक। तो मेरा यहाँ पे आ चुका है, तो मैं सीधे यहाँ पे पिन डाल के कर दूंगा सबमिट। तो चलो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखो मेरा कंप्लीट हो चुका है एड्रेस वेरिफिकेशन, ये हो चुका है कंप्लीट। पहले आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट था, अब एड्रेस वेरिफिकेशन भी कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे जो आ रहा है ये ऑटोमेटिक कुछ टाइम के बाद रिमूव हो जाएगा। तो कुछ ये प्रोसेस है एडसेंस पिन वेरीफाई करने का, जो कि बहुत ज्यादा सिंपल तरीका है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे कोई और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।